हमारे कार्यकर्टागन भायों और बहनों दूर दूर से देशबार के कोने कोने से आप सब इतनी तदाद में आए हैं आज की इस भारत बचाव रैली में मैं आप सबी का स्वागत करती हूँ आप हम सब इसलिए यहां आए हैं कि काफी समय से देश की हालत बहुत कम्बीर हो गई हैं हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने घरों से बाहर निकले और इसके किलाब अंदोलन करें किसी भी व्यक्ति समाज और देश की जिन्दगी में कभी कभी ऐसा वक्त आता है कि उसे इस पार या उस पार का फैसला लेना परता है आज वही वक्त आ गया है देश को बचाना है तो हमें कथोर संगर्ष करना होगा आज हमारे युवा इस तरी की बिरुजगारी का सामना कर रहे हैं जैसा की दशकों से नहीं हुआ बच्चे काम की दलाश में बतक रहे हैं लगी लगा इन नोकरी अभी उनके हाथ से जा रही है उनके सामने अंदेरा ही अंदेरा है तो मैं आप से पूसे हूँ कि हम युवाओ के बविश्य के लिए कथोर संगर्ष करने के लिए तयार है कि नहीं आज जब मैं अपने अनदाता की संभाईयों की दशा को देखती हूँ तो मुझे बहुत तकलिफ होती है उनके परिशानिया अतनी बढ़ गई हैं कि उनका जीना और ज्यादा मुश्किल हो गिया है उन्हें अपने खेतों के लिए सही समय पर बीज नहीं मिलता आसानी से खाद नहीं मिलती पानी बिजली की सुविदाए ठीक से नहीं मिलती इतनी सब कतिनाईयों के बवजूद पासर के उच्छित दाम भी नहीं मिलते हैं तो भायों और बहनों हमें बताएं कि अपने किसान भाय बहनों के लिए संगर्ष करने को हम तयार है कि नहीं हमारे कामगार भाय बहन दिन रात मजदूरी में लगे रहते हैं सरदी गर्मी पर साथ की परवा किये बिना अपना काम करते हैं फिर भी उन्हें दो समय की रोधी ठीक से नहीं मिल रही हैं बताए हम उनकी जिंदगी में बदलाव लाने के लिए संगर्ष करने के लिए तयार है कि नहीं चोते बरे करुबारी बैंकों से कर्ज लेकर जो काम दंदा शुरू की हैं वे मोदी सरकार की गलत नीटियों के करन तबाह हो गए हैं काम दंदा नहीं चलने की वज़े से वो समय पर बैंक का कर्ज नहीं दे पा रहे हैं पूरे परिवार के साथ आत्मा हथ्या करने की खबरे आ रही हैं तो मुझे बताएए आप कि इन्हें उनके लिए हम सब संगर्ष करने के लिए तयार है की नहीं मुझे इस बात का एसास है कि मेरी प्यारी बहनों को अपनी परिवार पालने के लिए कितना सक्रिफाइस करना परता है रात तीन महन करती हैं अपने पेट काट कर परिवार पालती है आज रुज मरा की चीजों की कीमत सीमा से बाहर होने की वज़ा से उनकी नीम तक हराम हो गई यहीं नहीं उनके उपर जिस तरह की बरबरता और जुल्म आज हो रहे हैं उसे देखकर हमारा दिल तूज सा रहा है हमारा सिर शर्म से जुग जाता है मैं आप से पूछते हूँ कि अपनी माता बहनों और बच्चियों की इस हला के किलाब हम संगर्श करने के लिए तैयार है कि नहीं आज तो अंधेर नगरी चौपत राज़ा देश अब महोल है पूरा देश पूरा देश पूछ रहा है सबका साथ सबका विकास कहा है कहा है सबका साथ सबका विकास अर्थ व्यवस्ता इस तरह क्यों दबा हो गई रुजगार कहां चले गए आप ही बताएए कि इस बात की जाच होनी चाहिए या नहीं कि जिस काले धान को बहार लाने के लिए नोत बंदी की थी तो काला धान बाहर क्यों नहीं आया वो काला धान किसके पास है इस बात की जाज होनी चाहिए या नहीं कि आदी रात को दुम्दाम से जो इस्तीला गुकी थी उसके बाद मोधी सरकार के ख़जाना खाली क्यों हो गिया इस बात की जाज होनी चाहिए या नहीं कि RBI की जेव काजकर जो लाको करोर रुपए मोधी सरकार में ही लिए वेक कहा है आप ही बताएए कि इस बात की जाज होनी चाहिए या नहीं कि हमारी नौराथन कमपनियों क्यों बेशी जा रही है और किने बेशी जा रही हैं दूसरी तरह जनता का पैसा बैंकों तक से सुरक्षित नहीं है अमार्मी खुट का पैसा ना घर में रख सकता है और ना बैंक से निकल सकता है ये इसको कहते हैं मोधी शा कहते हैं यही है आच्छे दिन आज का महौल ऐसा हो गया कि जब मर्जी आएं कोई धारा लगा दो कोई धारा हता दो प्रदेश का दर्जा बदल दो जब मर्जी आएं राष्टपती शासन हता दो बिना बहस के कोई भी विजया पारित कर दो ये समविदान विकास दिवास तो मनाने का दिकावा करते हैं और हर रोद हर रोद समविदान की दज्जिया उरा थे हैं अब तो एक नया नागरिता कानून बनाने की उसका भी इन पर काफी समय से सवार थी मोदिशा के इस बात की कोई परवा नहीं है कि ये जो C.A.B. कानून अभी लाए हैं वे भारत की आत्मा को तर तर कर देगा जैसकी असाम और 39 प्रदेशों में हो रहा है भारत भारत की वह आत्मा जिसके लिए हमारे महान राष्ट्र निर्मताओ और बाबा सहाब अनबेद करने कथिन संगर्श किया था लेकिन मैं मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि हमारे देश, हमारे देश का बुनियादी स्वबाव ऐसे बिदबाव वाले कदमों की इजाज़त नहीं देता मैं विश्वास्ति लाती हूँ कि जिन से भी अन्याए होगा कांग्रेस उन सभी के साथ करी रहेगी मोदी शासरकार को ना संसत की चिंता है अब तो सब जानते हैं और रोज भी देखते हैं संसत की चिंता नहीं है ना संविदानिक संसताओं की परवा है उन्हें मोदी शाके सिरफ एकी लक्ष उनका राजनीती की परवा है उनका एकी संकिरना जेंदा है लोगों को लरवाओ और असली मुद्दो को छुपाओ तो भाई और बहनों नाइंसाफी सहना सबसे बड़ा अपराद है इसलिए मोदी शासरकार को अपनी अवाज बुलान करके बताए कि लोगतंत्र की रक्षा के लिए हम कोई भी कुर्बानी देने के तयार है सम्विदान की रक्षा के लिए हम हर तरह की संगार्श करने के लिए तयार है जनता के हाकों की रक्षा के लिए कांग्रेस ने सिरफ कांग्रेस ने हमेशा लराई लरी आज भी आज भी कांग्रेस पर्थी कीछे हपने वले नहीं है अपनी अंतिम सास तक हम देश लोगतंत्र और सम्विदान की रक्षा का अपना करताव्य निबाते रहेंगे तो भाई और बहनों इनी शब्दों के साथ मैं दूर दूर से यहां आने के लिए आप सबी को दिल से आप सबको दिल से धन्यवाद देती हूं धन्यवाद जेहन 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 धन्यवाद झाल झाल झाल